हाय व्यूअर्स, रायते की लगभग सभी वैरायटीज़ को side-dish की तरह ही कंज्यूम किया जाता है, लेकिन क्या ही हो अगर कोई रायता सब्ज़ी की जगह ले ले, मतलब कि हम पराठे और रोटियों के साथ सब्ज़ी न लेकर इस कॉमन रायते को ही सब्ज़ी की जगह दे दें। तो आज मैं वही शेयर करने जा रही हूँ कि मैं इसे कैसे बनाती हूँ। दो बॉयल्ड आलू को हम अच्छे से कस लेते हैं, ग्रेट कर लेते हैं और हरा धनिया, लहसुन और हरी मिर्च की चटनी बना लेते हैं। इस चटनी में मैं कोई Spices अभी ऐड नहीं करती हूँ, ये मैं बाद में ऐड करूँगी। पहले हम एक बड़ी कटोरी दही लेते हैं, उसमें थोड़ा सा हम एक कटोरी के करीब पानी ऐड करते हैं और अच्छी तरीके से उसको चला लेते हैं, चर्न कर लेते हैं, जिससे कि वो बिल्कुल इवन हो जाए। ये जो हरे धनिए और गार्लिक की चटनी हमने बनाई है, ये अलग से ही रखनी है और जब भी हमें खाना हो तभी हमें ये इसमें मिक्स करनी चाहिए। तो यहाँ दही को सबसे पहले हम आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, सही से चम्मच से, जिससे कि पूरी तरह से ये उसमें मिक्स हो जाए। इसके बाद हम उसमें थोड़ी सी चटनी डाल लेते हैं जिस जितनी की हमें चाहिए हो, और बाकी हम जो है स्टोर कर सकते हैं। इसमें मैंने भुना जीरा डाला है और kala namak, sendha namak, ये सब वन फोर्थ स्पून ही डाले हैं मैंने। थोड़ी सी लाल मिर्च भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और ये इतना स्वाद होता है कि इस अब इसके अलावा हमें सब्ज़ी की ज़रूरत ही नहीं पड़ती अगर हम रोटी के साथ इसे खाते हैं तो। बाकी जो चटनी है वो हम फ्रिज में रख देते हैं और कभी भी हमें ऐसे खाना हो तो दही में आलूओं को मैश कर लिया और उसके बाद झटपट से वो चटनी डाल के और Spices डाल के फ्रेश रायता बना लिया। इसकी स्पेशलिटी यही है कि ये बच्चों को भी पसंद आता है और बड़ों को भी पसंद आता है। पराठे या रोटी के साथ सर्व कीजिए। रायता सीरीज़ में अगर आपको बीटरूट का रायते की रेसिपी देखनी हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, देख लीजिएगा। Bye bye, take care.